नमस्कर दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज पहुत जबरदस्त वीडियो लेकर काया हूँ अगर आप पे हिम्मत है तो इस वीडियो को पूरा देखिए फोजी बनना कोई मजाक नहीं गाउं का कोई लड़का जब सेना का जवान बनने का सपना देखता है तो उसकी सुबह चार बजे होती है उठते ही गाउं की पकडंडियों पर दौर लगाता है और उम्र यही 16-17 बर्स की होती है चेहरे पर मासूमियत होती है और कंदे पर होती है घर की जिम्मेदारी माध्यम वर्ग का वह लड़का जो सेना में जाने के लिए दिन रत एक कर देता है उसके इस एक सपने से घर में बैठी जवान बहन बुढ़ी मा और समय के साथ कमजोर होते पिता की धेरों उमीदे ही नहीं जूड़ी होती है बलकि जूड़ा होता है एक सच्चे हिंदूस्तानी होने का फर्ज फौजी बनना कोई मजाक नहीं है फौजी इस देश की शान और मान है और हमारा अभी मान है देश सेवा के लिए फौजी हमेशा तक पर रहते है इन्हे ना प्रांथ से मतलब है और नहीं धर्म से इन्हे तो मतलब है बस अपने देश से एसे इलजा मत लगाओ इन पर ये सर कटा सकते हैं मगर मा भारती की दामन पर कोई दाग नहीं लगने देंगे कैसे भिकास हो उस देश का जहां डेर लाक सेलरी हर महीना पाने वाले संसदों की सेलरी इनकम टेक्स फ्री और 24 घंटे मौत की छाओं में रहने वाले सिपाही को 20,000 सेलरी पर इनकम टेक्स देना पड़ता है संसदों को परिवार के साथ रहते हुए भी हर साल 50,000 फोन कॉल फ्री घर से हजारों किलो मीटर दूर बैठे सैनिक को एक कॉल भी फ्री नहीं एक सांसत को फनीचर के लिए 75,000 रुपे बॉर्डर पर सैनिक को डिवटी के दोरान बारिस से बचने के लिए तूटी हुई छपपर सांसत को हर साल 34 सवाई टिकट मुफ्त सैनिक डिवटी जाते हुए भी अपने पैसे से टिकट लेता है सांसत को वहान के लिए 4,000,000 का इंट्रेस्ट फ्री लोन एक सैनिक को घर के लिए लोन भी 12.55% से मिलता है और ये सब वहां हो रहा है जहां पूरा देश इस सैनिक की वज़ा से अपने परिवार के साथ चैन से सोता है एक बेटी ने अपनी मा से पूछा मा रेडियो पे सुना इंडिया जीत गई जो खेल रहे थे उन्हें एक करोन रुपिया मिला मा बोली हाँ बेटी सरकार कहती है वो देश के लिए खेल रहे थे इसलिए बेटी मा से बोली असमान में हेलिकॉप्टर से लटकते जवान को देखके मा क्या इन्हें भी मिलेगा एक करोन मा बोली ना बेटी ना हमारे यहां बल्ले से खेलने वाले कोई नाम मिलता है, जान से खेलने वाले को नहीं, उपरोक्त विचार, अगर हिर्दय को असपर्स करें तो निवेदन है कि इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें, अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, सेयर करीद देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना धन्यवाद दोस्तों